दोस्तो बॉलिवूट के खिलाडी अक्षे कुमार की फिल्म बड़े मिया छोटे मिया ने इतिहास रस दिया है अपने रिलीज होने से एक दिन पहले अब तक की सबसे बड़ी एड़वांस बुकिंग की है जा दोस्तो जैसा कि आप सभी को पता होगा बड़े मिया छोटे मिया आज 11 अपरेल को सुनी माघरों में रिलीज हो चुकी है और फिल्म की एड़वांस बुकिंग तकरिबन 3 से 4 दिनों से चल रही थी और सभी को लग रहा था कि भाया फिल्म की जो एड़वांस बुकिंग है वो बहुत ज्यादा सिलो चल रही है लेकिन उसकी बहुत बड़ी वज़ा थी जबसे फिल्म की रिलीज डेट शिप्ट हुई थी जैसा कि आप सभी को पता होगा फिल्म पहले 10 अपरेल को रिलीज की जानी थी लेकिन उसके बाद फिल्म की रिलीज डेट को एक दिन आगे शिप्ट कर दिया गया और फिल्म की रिलीज डेट एक दिन आगे 11 अपरेल को बढ़ा दी गई लेकिन दोस्तो कल जैसे फिल्म की पूरी तरह से एडवांस बुकिंग शुरू हुई और अपने रिलिस होने से एक दिन पहले और एक दिन में फिल्म ने जो एडवांस बुकिंग की है अपने फर्स डे के लिए वो वाकई हैरान कर देने वाली की है बहुत सारे लोग और वो अब तक का सबसे बढ़ा रिकोर्ड है तो दोस्तो पूरी डिटेल्स में आपके साथ बात करने वाला हूँ कि बड़े मिया छोटे मिया ने अपने फर्स डे के लिए कितनी एडवांस बुकिंग की है कल 10 अपरेल को फिल्म की फाइनल टोटल कितनी एडवांस बुकिंग हो चुकी है और आज जब ये फिल्म सिनी मागरों में रिलीज हो चुकी है तो फिल्म अपने फर्स डे पर आज पहले दिन यानिके 11 अपरेल को कितनी बड़ी ओपनिंग लेने वाली है इंडिया से कितनी कमाई करने वाली है इंडिया से वहीं फिल्म आज पूरे वर्ड में कितनी कमाई कर सकती है तो सारी बाते इस वीडियो में डिटेल्स में करेंगे तो दोस्तो बस साफ इस वीडियो के साथ बने रहीएगा लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आप बॉलिवूट के खिलाड़ी अक्षे कुमार और टाइगर श्रॉफ कोई पहतरी न भी नहीं तामानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और साथ इस चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजीगा दोस्तो अगर बात करें फिल्म बड़े मिया छोटे मिया की तो मैंने आपसे पहले ही कहा था कि एक बड़ी फिल्म है, बड़े सुपर स्टार की फिल्म है बड़े डिरेक्टर की फिल्म है, बड़े बजट की फिल्म है और इस फिल्म का फैंस बहुत ज्यादा इंतिसार कर रहे थे लेकिन कही ना कही जब से फिल्म के एडवास बुकिंग शुरू हुई थी तीन से चार दिन पहले से तो बहुत सिलो एडवास बुकिंग हो रही थी और बहुत सारे लोगों को ये लग रहा था कि आखिरकार ये हो क्या रहा है और कहीं अक्षाई कुमार के फिल्म बॉक्स फिलॉप ना हो जाए क्योंकि अपने पहले दिन के लिए फिल्म ने मलब 9 अपरेल तक जो एडवास बुकिंग की वो लगबग 1.5 करोड पे की ही की थी लेकिन दोस्तों उसके बाद कल जब पूरी तरह से फिल्म की फुली फाइनली एडवास बुकिंग शुरू हुई सभी शहरों में सभी स्टेट्स में तो वागी कल 10 अपरेल को अपने फॉस डे के लिए यानि कि आज 11 अपरेल के लिए जो कल फिल्म ने एडवास बुकिंग की वो वागी रिकॉर्ड तोड की और अब तक की सबसे बड़ी एडवास बुकिंग की आग की जानकारी के लिए मैं आ हित्रीन फिल्म है ये हाला कि audience फिल्म को देख रही है फिल्म देखकर जब बहार निकल रही है तो फिल्म की तारीफे कर रही है और दोस्तों मैंने आप से पहले ही कहा है कोई भी फिल्म बढ़िया होती है बजट कोई मैटर नहीं करता है कि आपने कितने बड़े बजट में फिल्म बनाई है अगर दर्शोकों को फिल्म पसंद आती है तो वो फिल्म बॉक्स आफिस पर कमाई करती ही करती है आपकी जानकारी के लिए मैं आपको बताता चलू कि एक हिंदी लेंग्विज की एक्शन थिरिलर फिल्म थी कि अली अबास जफर के डिरेक्शन ने बड़ी थी जिसको प्रिड्यूस किया था जैकी भगनानी वाशु भगनानी और दिप्शी खा देश मुखने और फिल्म में हमें अक्शी कुमार, टाइगर शरॉफ, पिरत्वी रासु कुमरान, मानुशी चिल्लर, सुनाच्छी सिन्हा और रॉनी तरोई बॉस एहम किर्दारों में नजर आए और फिल्म का बजट लगबग साले 300 करोड उपे बताया जा रहा है लेकिन दोस्तों फिल्हाल बात करते है एडवांस बुकिंग की तो दोस्तों अब यहाँ पे आपको गौर करने की सुरुत है कल जो अपडेट मैंने आपको दिया था सुभा में मैंने आपसे कहा था कि भीया फिल्म ने 2 करोड 60 लाख रुपे की एडवांस बुकिंग की है और दोस्तों आपको ये भी याद रहे कि 2 करोड 60 लाख रुपे की एडवांस बुकिंग का कल सुभा जो मै 냉ने आपको अपडेट दिया था कि फिल्म का कौन से शहर में क्या हाल चल रहा है दिल्ली NCR के अगर बात करें तो फिल्म की 15% से ज्यादा की occupancy है जा दोस्तों ये advance booking की में बात कर रहा हूँ फिल्म ने जो final advance booking की है अपने first day के लिए आज के लिए तो advance booking की occupancy की बात कर रहा हूँ दिल्ली NCR में फिल्म की 15% से ज्यादा की occupancy है और फिल्म के पाफ 540 shows है जिसमें से 70 shows ऐसे हैं जो पूरी तरहा से almost full है और 45 यहाँ पे fast filling है मुंबाई के अंदर 14% से ज्यादा की occupancy है फिल्म के पास 400 shows है जिसमें से 40 almost full है और 40 fast filling है पोने के अंदर 5% से ज्यादा की occupancy है फिल्म के पास 190 shows है बैंगलूरू के अंदर 4% से ज्यादा की occupancy है फिल्म के पास 145 shows है है हैदराबाद में outstanding response मिल रहा है और फिल्म की 20% से ज्यादा की occupancy हो चुकी है हाला कि फिल्म के पास उतने ज्यादा shows नहीं है लगबग 40 शोजे जिसमें से 10 almost full है और तकरीबन 5 fast filling है कॉलकाता के अंदर भी बहुत शानदा response मिल रहे है फिल्म ने 14% से ज्यादा क्योक्यपेंसी दर्ज करना रखी है और फिल्म के पास 130 शोजे जिसमें से 15 almost full है और 12 fast filling है एहमदवात के अंदर भी लगबग 4% से ज्यादा क्योक्यपेंसी हो चुकी है और फिल्म के पास 360 शोजे चेन्ने में 20% से ज्यादा क्योक्यपेंसी और फिल्म के पास 40 शोजे सूरत में 4% से ज्यादा क्योक्यपेंसी और फिल्म के पास 240 शोजे जैपुर में भी 20% से ज्यादा क्योंकि पैसी हो चुकिए और फिल्म के पास 90 शोजे चंडिगर, भोपाल, लखनौ इन सभी शहरों में भी फिल्म का बहुत अच्चा हाल है यानि कि कल फिल्म ने जो एडवास बुकिंग की वो बहुत शांदार की अभी तक अगर मैं आपको बताओ तो दोस्तो सबसे पहले तो मैं आपकी जानकारी लिए आपको बताता चलू कि पाँच भाशाओं में ये फिल्म रिलीज हो रही है तमिल, तेलगु, हिंदी, कनाडा और मलियालम तो अभी तक फिल्म बड़े मिया चोटे मिया ने अपने फर्स डे के लिए जो एडवास बुकिंग की है वो हिंदी 2D में की है लगबग 2 करोड 20 लाख उरपे से ज्यादा की एडवास बुकिंग हिंदी 3D के अगर मैं बात करूँ तो फिल्म ने 2 करोड 16 लाख उरपे से ज्यादा की एडवास बुकिंग की है अगर हिंदी IMAX 3D के मैं बात करूँ तो लगबग 94 लाख उरपे की एडवास बुकिंग कर रखिये फिल्म ने तमिल में फिल्म ने कमाई है लगबग 37 लाक रुपे एडवांस बुकिंग से अपने फिर्स डे के लिए और वही तेलगू के अगर मैं बात करूँ तो यहां पे लगबग 1,24,000 की एडवांस बुकिंग की है फिल्म ने, मलियालम में 49,500 और कनाड़ा में फिल्म ने लगबग 390 अगर मैं All India टोटल एडवांस बुकिंग की बात करूँ और दोस्तों यह विदाउट ब्लॉक सीट्स के मैं आपको बता रहो और दोस्तों यह बहुत अच्छे नंबर है सारे शहरों का मैंने हाल बता दें दिल्ली अंसियार, मुंबई, हैदराबाद, कॉलकाता, लखनो इन सभी जगवाँ पर ओक्यूपेंस दी कमाल की है तो दोस्तों आज अपने फॉस दे पर फिल्म बढ़े मिया छोटे मिया एक बहुतरीन ओपनिंग, यानि कि आज फिल्म 11 अपरेल को कम से कम 25 करोड पैसे ज्यादा की ओपनिंग ले रही है, जाँ दोस्तों 25 करोड पैसे ज्यादा की और दोस्तों कल जब फिल्म के एड़वांस बुकिंग सिलो चल रही थी तो लग रहा था कि भाया कम से कम 18 से 20 करोड पे की ज्यादा से ज्यादा ओपनिंग कर सकती है फिल्म बड़े मिया चोटे मिया लेकिन दोस्तों अब ये कहने में मुझे कोई भी हिचकिचाट नहीं हो रही है कि बड़े मिया चोटे मिया ने कल जो एड़वांस बुकिंग की वो वाकिक काबिले तारीफ और रिकॉर्ड त तो ये अकड़ा 40 करोड उपे के पार जा रहा है जा दोस्तों आज वर्ड वाइड में फिल्म बड़े मिया चोटे मिया 40 करोड उपे से ज्यादा की ओपनिंग ले रही है और सिर्फ इंडिया से कम से कम 25 करोड उपे से ज्यादा की ओपनिंग ले रही है लेकिन दोस्तों फ जहर को उस सिटी में फिल्म बड़े मिया चोटे मिया का टेकेट बुक किया है? कमेंड में जुरू बताईएगा.